इपल ने इस साल वाज़ार में आइफोन 12 को लॉंश किया है जिसमें खास फीचर के तोर वाइलेस चार्जिक सपोर्ट दिया गया है लेकिन कुछ यूजस ने इसे लेकर शिकायद की है आइफोन 12 में उपयोग किया गया वाइलेस चार्जिक फीचर ठीक से काम नहीं कर रहा जिसके कारण डिवाइस को चार्ज करने में परिशानी हो रही है वही अब सामने आई एक रिपोर्ट में जानकारी दी गई कि कमपनी ने इस समस्या को ठीक करने के लिए काम करना शुरू कर दिया है और जल्द ही इसे फिक्स किया जाएगा रिपोर्ट में जानकारी दी गई है कि आईफोन 12 में आ रही वायलेस चार्जिंग की समस्या को लेकर एक यूजस ने सिकायद करते हुए कहा है कि एक दिन वायलेस चार्जिंग सपोर्ट ठीक तरीके से काम करता है लेकिन अगले दिन ये काम करना बन कर देता है एपल फॉर्म में लगबख 700 लोगों के पास यही मुद्दा है इसके जवाब में एक एपल अजिकारी ने पुष्ट करते हुए कहा कि हम इस मुद्दे से अवगत हैं और इसे फिक्स करने के लिए काम कर रहे हैं इंडियन प्राइम न्यूस से बुरो रिपोर्ट